नमस्कार गोरकपूर न्यूज में आपका स्वागत है आपके साथ मैं हूँ पूजा वर्मा आगे पढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर गोरकपूर न्यूज के सरप्रायो जख है मट्कू मंगलम टावर गोलगार गोरकपूर राजिस्थान के उदैपूर में हुई घटना पर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशाद ने कहा कि राजिस्थान की घटना मानवता को है शर्मसार करने वाली सरकार जल्द से जल्द जाच करवा कर करवाए अपराधियों को फासी की सजा जिलाविदिक सिवा प्राधिकरन के तत्वाधान में जनपत नियाएधी स्टीज प्रताप तिवारी के देख्स्ता में आर्बिट्रेशन के माध्यम से निश्पादन हो सकने वाले वादों के निस्तारन के लिए विशेस लोग अदालत का किया गया आयोजन विशेस लोग अदालत में आये कुल 574 वाद 138 वादों का किया गया निस्तारन दो स्टेसनों के बीच में ट्रेन होने से अब ट्रेने नहीं होगी लेट रेल की लाइनों पर रफ्तार के साथ ट्रेनों की भी बढ़ेगी च्छमता रेलवे बोर्ड ने पूरुत्तर रेलवे में और अटमेटिक ब्लॉग सिस्टम को लगाने की दी मंजूरी पहले चिरंद में गुरपूर से लखनओ के बीच पूरुत्तर रेलवे भी कारेकराने के लिए कर रहा है एजञेंसी फिक्स पूरुत्तर रेलवे के सीपिआरों प्रधान मंत्री मत्स संपदा योजना मचवा मत्स से पालको की प्रदेश सरकार के मत्स विवाक के account मंत्री medicine Dr. संजै कुमार निशातहे द्यक्सता में विचार गोस्टी का किया गया अयोजन कहा से संपदा योजना से मचवा समदाए लोन लेकर मशली पालन कर बढ़ा सकता है अपनी आय SSP डॉक्टर विपिन ताड़ा का सहारनपूर SSP के पत पर हुआ तबादला जुनपत के पुलिस कर्मियों वा सम्मानित नाग्रिकों ने मालयार पढ़कर SSP को दी विदाई सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्तिक कैम्पेण के अंतरगत कच्रा संगरहन करता स्वैम सेवी संस्थाओं ग्रीन हीरोज के सम्मान समारों का किया गया आयोजर अपर नगर आयुक्त ने 50 कच्रा संगरहन करताओं को प्रसस्ति पत्र दे कर किया सम्मानित और S.S.P. डॉक्टर विपिन ताड़ा ने बेनी गंज चौकी का जीरोद्वार कर फीता काट कर किया उद्घाटन कहा चौकी से आम जन्मानस के समस्याओं को समाधान करने में होगी आसानी अब खबरें विस्तार से प्रदेश सरकार के कैमरेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निर्साद ने राजस्तान के उदैपूर में हुई घटना पर कहा कि राजस्तान में हुई घटना ने मन को जगजोर के रख दिया लेकिन मैं प्रधानमंटरी मोधी को धन्यवाद देना चाहूंगा जिन्होंने मामला संग्यान में आते ही कारिवाई सुरू कर दी लेकिन राजस्थान में कांग्रिस की सरकार है जिसको जनता हर प्रदेश से धीरे-धीरे हटा रही है उन्होंने कहा घटना की NIA जाज कर रही है जल्द ही अपराधियों को फासी की सजा दी जाएगी इस संबंध में गुरखपूर नियूस से बात करते हुए प्रदेश सरकार के कैमिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशाद ने कहा अब राजस्तान में हमारी सरकार है ने अब दूसरे की सरकार है जिला विधिक सेवा प्राधिकरन के तत्वधान में दिवानी नियाले परिशन में रविवार को जनपत नियादी स्तीज प्रतापतिवारी की अध्यक्स्ता में आर्बिट्रेशन के माध्यम से निश्पादन हो सकने वाले वादों के निस्तारन के लिए विसीज लोग अदालत का इवजिन किया गया इस दोरान जनपत नियादी स्तीज प्रतापतिवारी ने दीप रजलित कर विसीज लोग अदालत का शुभारम किया जिसमें जनपत नियादी स्वारा कुल 15 वादों का निस्तारन किया गया इसके अलावा कमर्शिल नियाले के पीठा सीन अधिकारी साकेत बिहारी दीपक द्वारा 29 वादों का निस्तारन किया गया तथा समस्त अपर जनपत नियादी स्वारा 94 वादों का निस्तारन किया गया आपको बता दें कि विसेश लोग अदालत पर कुल 574 वाद आये थे जिसमें 138 वादों का निस्तारन किया गया इस संबन्द में गुरिकपूर नियुस से बात करते हुए जनपत ने अधी स्थेश प्रताप तिवारी ने कहा झालं को झाल हुए भाल य गुरिक वाजाँक शाओब लोग जारे जने वादों कोशार कर्णा को ऴीक बदnym में संब घर हैं चालं हो था है यहाद कि एल भ बोग झाल वीक जला एंस्टेश्ट कि भाल शोस्तों कि भी रखे हुआ थाल इंट इस विशेष लोक अदालत में सारे जिलाजाज अस्तर के जो अधिकारी है, हाईर जुडिशी अर्स विशेष के उनहीं क्या जो मामले लंबित है विचारा धीन है, वो निश्पादन वाद, आर्बिट्रेशन, अधिनियम के अंतरगत, तो जैसे आपने गाड़ी खरीदा, गाड़ी पे लोन है, वो लोन का भुकतान से समबंदित मामले हैं, तो पक्षकार आएंगे पैसे जमा करके और निश्पादन मामलों को समाप्त करे ट्रेनों के दो स्टेशनों के बीच में ट्रेन होने से अब ट्रेने लेट नहीं होंगी, रेल की लाइनों पर रफ्तार के साथ ट्रेनों की चमता भी बढ़ेगी, ट्रेनों के रवाना होने के लिए स्टेशन पर खड़ी ट्रेनों को आगे वाले टर्न के अगले स्टेशन पहुचने का इंतजार नहीं करना पड़ेगा ट्रेन के स्टेशन यार्ड से आगे बढ़ते ही पीछे वाले ट्रेन को भी ग्रीन सिंग्नल मिल जाएगा यानी एक बॉक्स सेक्षन में दो स्टेशनों के बीच एक के पीछे एक गाड़ियां चलेंगी जिसके संबंध में पू उत्तर रेलवे भी गंभीता से कारे कराने के लिए एजनसी फिक्स करने का कारे कर रहा है रेलवे बोर्ड ने गुरपूर के रास्ते लखनव से छपरा तक आटोमेटिक ब्लॉक सिस्टम की लगाने की मंजूरी दी है जिसके पहले चरण में बारबंकी गोंडा बस्ती के र लखनव से गुरपूर के बीच 272 किलोमीटर रेल लाइन पर आटोमेटिक ब्लॉक सिस्टम की विवस्ता की जा रही है नई विवस्ता के तहते सिंगनल के डबल डिस्टेंस से आगे प्रतिक एक किलोमीटर पर सिंगनल लगाये जाएंगे सिंगनल के सहारे ट्रेने एक के प यिद्फिक रिवस्ता के लिए गुरपूर में सेंट्रल ट्रेफिक कंट्रोल रुम में सीटीसी स्थापित करने की यूजना है सीटीशी ट्रेनों की नेगरानी के साथ काम्यों को भी यदा सीग दुरुस्त करेगा पुरुतर रेलवे में अभी भी absolute block system परंपरागत ही चल रहा है जिसमें एक train के अगले station पर पहुत जाने के बाद ही पीछे आने वाली train को आगे बढ़ने के लिए green signal मिलता है इस विवस्ता में बेवज़े train लेट होती है खाली rail line की छमता का पूरा अपयो station master के बीच communication भी कम हो जाएगा और real time information मिलने से signal repair में भी समय कम लगीगा जिसके कारण safety भी मजबूत होगी इस संबंध में गुरःपुर नियूस से बात करते हुए पूरुतर रेलवे के CPIRO पंकच कुमार सिंग ने कहा गुरःपुर से लखनो के मद आटोमेटिक ब्लॉक सिग्नलिंग सिस्टम का वर्क स्विक्रित किया गया है इस वर्क के हो जाने से जो line की शमता है वो बढ़ जाएगी साथी साथ जो टेनों की monitoring है वो और बहतर तरीके से हो पाएगी इसके अंतर गत एक ब्लॉक सेक्शन में normally on an average हर किलोमेटर पे एक सिगनल लगाया जाता है four aspect signal होते हैं जिसमें red signal अगर मान लेजिए कोई है तो उसके जश्ट पहले का signal yellow होगा उसके जश्ट पहले का signal होगा तो double yellow होगा उसके पहले का signal grain aspect में रहेगा ये एक general उसका sequence होता जिससे टेन चलती है अभी जो existing system है block section वाइस train चलती है कि अगर एक station से कोई train निकलती है तो जब तक अगले station पर रिसीब नहीं हो जाती है तब तक दूसरी train उस block section में नहीं जाती है लेकिन इस सिस्टम हो जाने के बाद हर किलोमेटर पर एक सिगनल रहेगा और सेम ब्लॉक सेक्षन में एक से ज्यादा टेने चल सकेंगी जिससे सेम ट्रेक स्ट्रक्चर के साथ और सारी विवस्थाएं जो वटमान में हैं उनके साथ हम अधिक ट्रेने चला पाएंगे एक ब्लॉक सेक्षन नॉर्मली एवरेज अगर देखा जा तो टेन किलोमेटर के आसपास होता है तो हर किलोमेटर पर जैसा कि मैंने बताया है एक सिगनल पोष्ट लगेगा और फोर आसपेक्ट सिगनल होंगे जिसके माध्यम से हम लोग और ज्यादा टेने एक ब्लॉक के कैमिनेट मंतरी डॉक्टर संजे कुमार की अद्यक्सता में प्रधान मंतरी मत्से संपदा योजना मच्वा मत्से पालकों पर nxc भवन के सभागार में विचार गोस्टी कायोजिन किया गया इस दौरान मचसी मन्त्री डॉक्टर संजे निशाद ने गाड़ी को हरी झली दिखा कर रवाना किया इस उसर पर मचसी विभाग के कैमिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशाद ने समबोधित करते वे कहा कि प्रधान मंत्री मत्स संपदाय योजना की अंतरगत भारत सरकार दोरा मच्वा समुदाय के लोगों को मशली पालन हे तू विविन प्रकार की धनरासी दी जा रही है मच्वा समुदाय के लोग मशली पालन कर उससे अपनी आय को बढ़ा सकते हैं प्रधानमंत्री नरेनर मोदी और प्रदीश के मुख्यमंत्री योगी आदितिनाथ इस दिसा में काफी प्रयाश्रत है प्रदीश सरकार मच्वासम उदाय के लोगों को जागरुक करने ही तो विविन योजनाओ को जन जन तक पहुचाने ही तो गोस्टी के माध्यम से अभियान चला रही है जिससे लोग जागरुक हो सके और मच्वली पालन कर अपनी जीव का पढ़ा सके उन्होंने राजस्तान की उदैपूर में कनहिया के मृत्यों पर कहा कि सरकार जाच कराकर दोस्यों को कड़ी से कड़ी सजा दिलाने ही तो संकल्पित है इसी के साथ ही उन्होंने कई मुद्दों पर अपने विचार व्यक्त किया इस औसर पर सदर शांसर रवी किसंद डॉक्टर अमित निशाद सहित अने लोग मौजूद रहें इस संबन में गुरखपूर नियूस से बात करते हुए प्रदेश सरकार के मत्सिक विवहाग के कैबिनेट मंती डॉक्टर संजे कुमार निशाद ने कहा इस गिर देए जिसमे प्रदेश प्रदेश के लिए इस दोब कर दोनकी मैं है जो आफियो फिल इस प्रदेश रखिक शार शांसर निशने कर दो एंधते हुए प्रदेश से बिलाएग मौज। शुच्छुत को राती हो पादी ही सभी कर्मां काया करता हूं मैं टहर दिसी सभी अधिकर्णत रदने लोग का अधियों सभी अधिकर्णत है कि आज काई कि विचार भोष्टी है जिए पिचार भोष्टी एक विचार भारा की वारे जाड़ा के तिसा है ना कि अधिर वह संतर साल में हमारे इस पच्वासंदाय को मदद की जवस्तों पड़ें कि मैंने अंग्रेजों को बढ़ाया देश को आजात कराया अप्र दिया व अब आज कि दिने प्रामंत्री इस मश्वासंदाय में उस पर हम दो चक्चा पर चक्चा करें और प्रदाद मंत्री के ने बॉपने सावघात दिए संतर साल में इस संताने बहेरी बाराथ आपकी सावघात पर दिए में पच्ची सवर्जाइत वहें जिसमें हम 10,000 से लिक सब्सक्राइब सब्सक्राइब कि आप प्रोगा फोन इसाथ पारी भॉक्राइब इसाथ करें और भातू बछाइब की और बड़ी सोच के साथ बड़े बात कर सकते हैं कि बड़ी समस्यां के साथ क्यों कियों कि मच्षक है के साथ साथ मतस्फालग जितने वियर AJMYं प्रण्मंच्इलां मंत्री मतस्मपदायुजना के अत्रफ भारत सरकार ने का निके इन COVID-19 सायता देनी का एलान किया है और उसे हम प्रदानमंद की मत संपधा उजनांत करते हैं पहले अनके अंदर ये था कि इसके बाद पोकर जाल होंगे ताल होंगे उसी को मचली पालन के छेते में सायता मिलती है ऐसा नहीं इसमें चोटे मोटे रोजगार बेरोजगार भी आ सकते ह हैं हमने साइकेल में देकर अनुजित कर सकते हैं हम लगबग महिला और पुरुष को में अलग-अलग है महिलाएं और सामान के चारीज परसिंद गाओं की नोगों को पता नहीं था कि भारती पहले इंको पता था कि हम पट्टा लेंगे और कमा के सरकार को देंगे लेकिन परदान मंत्री जी ने एक ऐसी बेवस्ता की है कि नहीं नहीं हम नसपालकों को सायता भी देंगे और लगबग हर शेत्रों में जिसके बाद पोखरे होंगे ने तालाब बनाने के लिए उसमें पचली पारन के लिए किसी के घर पे दरवाजे पर भी थोड़ी जमीन सब्सक्राइब करने के लिए परदान लिए उससे भी उन्हें मिल राएगा ऐसे हम लोगों इस बार बीपेल के लोगों को जादे जोड़ा है तो अपने दरवाजे छोटा सब खोद लेगा उससे भी पजार जार की इनुटा तीस जार के आसपा सब्सीदी थे और उसमें उ कि योजना है हमारे सजी मौदू है इसे लिए कि जो गाउं में दूर दराज से रहने वाले लोग हैं वहमारी योजनाओं के बारे में जान ले आवेदन कर ले पोर्टल पहली से कुला पंगर दिन चलेगा आवेदन करके और इसे लाव करें और अपने जीवन में उसाली ल सरी करके और ती 100-500 दिन वो लंबा करके बढ़ा करके दो रुपे खमा सकता और हर देड़ महने पर अपनी आई को अपने आई को बढ़ा सकता और अपने इस स्रेत में काम कर सकता उसी के लिए आज का ये गोश्टी है और गोश्टी के मादम से एक तो पार्टी के बारे में समझाये जाए गया और पिछली सरकारों की घलत नीद्व के बारे मिने अगाख किया जाएगा अब प्रधान मंत्री मिक्मंत्री जो नीद मनाए और जिसका दुबारा महर माराश जनता ने उसे भी समझाये जाए और जोजार चोबीस की इसी वायाने तयारी मी का ज़िए ज प्राशन मंत्री को बारत के पूरान मंत्री देश की सर्वोबात जगने चंता प्रायम मंत्री हुन देश में चंता करें हैं विश्वास करते हैं वार्थी जिर्टा पार्टी जैसा समय आता हो इसा नेड़ली थे संब्सक्राइब करते हैं अब इनको पूरी क्यांकारी दी जाएगी प्रहान मंत्री मत्सफदागी है पित्ते सहायता है अब वक्तो चलाएक छोटे से ब्रीक का प्रीक पे जाने से पहले एक नजर सुर्खियों पर राजस्थान के उदैपूर में हुई घटना पर प्रदेश सरकार के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशाद ने कहा कि राजस्थान की घटना मानवता को है शर्मसार करने वाली सरकार जल्द से जल्द जाच करवा कर करवाए अपराधियों को फासी की सजा जिलाविदिक सिवा प्राधिकरन के तत्वाध हानवे जनपत नियाएधी स्टीज प्रताप तिवारी के धेक्स्ता में आर्बिट्रेशन के माध्यम से निश्पादन हो सकने वाले वादों के निस्तारन के लिए विशेस लोग अदालत का किया गया आयोजन विशेस लोग अदालत में आये कुल 574 वाद 138 वादों का किया गया निस्तारन दो स्टेसनों के बीच में ट्रेन होने से अब ट्रेने नहीं होगी लेट रेल की लाइनों पर रफ्तार के साथ ट्रेनों की भी बढ़ेगी च्छमता रेलवे बोर्ड ने पूरुतर रेलवे में आटोमेटिक ब्लॉग सिस्टम को लगाने की दी मंजूरी पहले चिरण में गुरिपूर से लकनाओ के बीच पूरुतर रेलवे भी कारे कराने के लिए कर रहा है एजेंसी फिक्स पुरुत्तर रेलवे के सिप्यारों ने दी जानकारी प्रधान मंत्री मत्स संपदा योजना मच्वा मत्स पालकों की प्रदेश सरकार के मत्स विवाक के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशात यद्धिक्स्ता में विचार गोस्टी का किया गया आयोजन कहा मत्से संपदा योजिना से मच्वा समुदाय लोन लेकर मशली पालन कर बढ़ा सकता है अपनी आए SSP डॉक्टर विपिन ताड़ा का सहारनपूर SSP के पत पर हुआ तबादला जुनपत के पॉलिस कर्मियों वा सम्मानित नागिर को ने माले अरपड़ कर SSP को दी विदाई सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्ति कैम्पेन के अंतरगत कच्रा संगरहन करता स्वैम सेवी संस्थाओं ग्रीन हीरोज के सम्मान समारों का किया गया आयोजर अपर नगर आयुक्ति ने पच्चास कच्रा संगरहन करताओं को प्रसस्ति पत्र दे कर किया सम्मानित और स्सपी डॉक्टर विपिन ताड़ा ने बेनी गंज चौकी का जीरोद्वार कर फीता कार्ट कर किया उद्गाटन कहा चौकी से आम जर्मानस के समस्याओं को समाधान करने में होगी आसानी पेगस निसान गुरणपुर का एक मात्र निशान डस्टन का एक्स्क्लूसिव शोरूम और वर्क्शॉप जी हाँ सही सुना आपने जिन गाडियों के खरीदने के लिए या सर्विसिंग के लिए आपको गुरणपुर से बाहर जाना पड़ता था अब पेगस निशान लाए हैं ये सारी सुविधाएं एक ही छट के नीचे पेगस निशान सेल्स सर्विसेस एन स्पेर्स भारत पेट्रोलियम के अपोजिट नौसर गुरणपुर हमारी तरफ से विसेस ओफर निसान डस्टन गाड़ी की खरीर पर फ्री इंसुरेंस कंडिशन्स अपलाई हुआ है तर्स्क्राव देप्स जन किन माद अजय अजय motive झाल झाल रोयल लोगों की रोयल परशन रे रोयल चाहे ब्रेक के बाद आपका स्वागत है SSP डॉक्टर विपिन ताड़ा का शनिवार को तबादला होने के बाद नागरी कोवा पुलिस कर्मियों ने रविवार को मालयार पड़ कर विदाई दी आपको बता दे कि SSP डॉक्टर विपिन ताड़ा का शनिवार को सहरनपूर SSP के पद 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 तबादला हो गया जबकि गौरव ग्रोवर को गुरेकपूर का सासन ने नया SSP बनाया SSP डॉक्टर विपिन ताड़ा ने 10 अगस 2021 को गुरेकपूर SSP का कारेभार ग्रहन किया था लगबग 11 महिने कारेकाल के दौरान विवाग ब्रिस्टरचार के खिलाफ महीम छेडी और कई पुलिस कर्मियों के उपर मुकदमा दर्श करवाया और फरियादियों वा पुलिस कर्मियों की आपने सामने बैचक करवाया जिससे गलत साबित होने पर बैचक में ही पुलिस कर्मियों को सस्पिंड किया गया तथा आई जी आरेस पर आई शिकायतों के निस्तारन के लिए फरियादियों के साथ बैठक करके उनके समस्या का समाधान भी किया गया सब्सक्राइब करके लिए अच्छा काम किया है सिपाई यह नाम करवा उनका सब्सक्राइब बिजवाद हो जाएगा यह लो थैंक जो भी आई आई अब बहुत है अब बहुत है अब बहुत है उत्तर प्रदेश सरकार के सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्त कैमपेंड के अंतर गत्र कच्रा संगरहन करता स्वेम सेवी संस्थाओं ग्रीन हीरोज के समान समारों का आई जिन किया गया इस दोरां पचास कच्रा संगरहन करताओं को प्रसस्ति पत्र दे कर समानित किया गया जिसके संबंद में अपनगर आयोक दुर्गीश मिस्टा ने बताया कि शासन के निर्देश पर सिंगल यूज प्लास्टिक के 71 करणवा लगाए गये प्रतिवंधों को प्रभावी रूप से लाग ना करें क्योंकि इससे तमाम तरह की विमारिया होती है बलकि पर्या वरन भी प्रदूशित होता है विद्यालों को जोड़कर के लोगों को सपत दिलाया गया कि प्लास्टिक का उप्योग नहीं करेंगे जिसको देखते वे सफाय करम शालियों कश्रा संगरहन करताओं सहित कुल पचास लोगों को समानित किया गया इस उसर पर उपनगर आयुक्त संजे सुकला सहित अन्य अधिकारी मौजूद रहे इस संबन्ध में कुरेपूर्णियों से बात करते हुए अपनगर आयुक्त दुरगेश मिश्रा ने कहा चक्रम एवं उसके संबन्ध में लगाए गया पतिवन्ध को प्रभावी तरीके से लागू करने के लिए दिगरत एक सब्ता से तमाम कारेक्रम नगर निगम गोरतपूर के द्वारा आयुक्त किया गया आज इस सबकार के कारेक्रम का अंतिम देश है इन सबका मनूमल बढ़ाने के लिए सैनिटेशन ही रोज का सम्मान किया जाना है उसी की कड़ी में हम सभी आज यहां पर एकत्रित होए हैं तो हमारी टीम के जिन लोगों ने इस पूरे अभियान में बहतर काम किया है उसको हम लोग यहां आज के दिन सम्मानित करेंगे और उसी की कड़ी में जो भी हमारे नाला गैं के करमचारी है जो भी हमारे सपाई करमचारी है जो भी हमारे रैक पुकर्स हैं जो लोगी सभ्यान से हम बहुते हैं उन में से हमने कुछ लोगों को यहां पर हमंत्रित किया है और हम सभी अभी उनको प्रमालपत्र निगम की तरफ से जो उनको टी सर्ट और कोपी दी गई है पानी में काम करने वाले हमारे कमचारी काफिया उनकी टाइप सेविंग जैकेट और कम आद्या जो गोगी तरफ लाजेंद कुमार पुट्विस्तरी आजा वैल दियाओ जिया जी नहीं है इदे इदा इदा सामने लखी है लुक्मिनी लौहाल, सहलेज, कौर, अबिनास, अबिनास, जो कोई फुत्र बां करन, अबिनास, शमेंद, गॉड़्ड यॉड़ा, ग रांनी, शमेंद, फिरह, भिगेंद, टख़ह, यॉड़्ड और भिग्या, तख़ह, ईए, बढ़िए, अबिनास, सुने, जो कॉड़र, जो कहा, ऐधी थे।, चुह, बिक रांनेस, अबिनास, सुने ऑनemente, चुह, भिवदे श्यएने, जो किसी नहींग सल्मान करना तरफ़ चाहिए, राजन, इत्पली इचित देगे बली स्टैबर से वाज़गी परफ़ चाहिए अपर पहले वाज़गी जान वाज़गी देखे शासन की निर्देश पर सिंगल यूज प्लास्टिक के एक अप्तिरिकरा उना चक्रा और इस पर लगाए गए प्रतिबंधों को प्रभावी रूप से लागू करने के लिए 29 जून से लेकर के 3 जुलाई तक का रेस के नाम से कारेकरम सासन के रिदेश पर चलाया जा रहा था जिसमें रेस का पूरा जो नाम है रिडक्शन, अवेरनेस, सर्कुलर्स अफ सलूशन और मास इंगेजमेंट यह पूरे सब्ता अवर हम लोगों को यह बताने में कि सिंगल यूज प्लास्टिक के क्या-क्या दुसप्रभाव हैं इससे क्या-क्या दुस्वारियां, क्या-क्या परिशानियां हमारे सामने आती हैं पर्यावरण को कैसे ये नकारात्मक रूप से प्रफावित करते हैं, इन सारी चीजों के बारे में हमने लोगों को बताया, विद्यालियों को इससे जोड़ा, महा सपत अभियान प्रति दिन हम लोगों ने चलाया, और उसी की कड़ी में आज अंतिम दिन है, अंतिम दिन में हम लोगों को जो स्वच्छता से जुड़े हुए जो लोग थे, जिनोंने बहतर काम किया था, उनको सम्मानित करने का आज ये कारिकरम आयोजित किया गया था, जिसमें आज के दिन हमारी जो नाला गयं के करमचारी हैं, जो हमारे सफाई करमचारी हैं, जो हमारे राग पिकर्स हैं, जो basically single-use plastic के एकतरी करन और उनके पुना चक्रन से संबंधित हैं, उनको संबंधित करने कारे करम हाजी आयूजित किया गया है। कुल आज 50 लोगों को संबंधित किया गया है। SSP Dr. Vipintada ने रवी वार को बेनी गन चौकी का जिरो द्वार कर फीता काट कर उदघाटन किया जिसके सम्मन्द में SSP City कृष्ण कुमार विश्णोई ने बताए कि SSP Dr. Vipintada द्वारा बेनी गन चौकी का जिरो द्वार कर उदघाटन किया गया है इस चौकी की हालत बहुत ही खराब थी SSP द्वारा एक महीना पहले निरक्षन किया गया था जिसमें बहुत सी खामिया पाई गई थी इसको दूर करने के लिए CEO कोतवाली विमिल कुमार सिंग कोतवाली थाना प्रभारी कल्यार सिंग सागर और बेनी गन चौकी प्रभारी अजीत कुमार चितुरवेदी द्वारा अच्छा कारी किया गया है जिससे चौकी के हालत में सुधार हुआ है जिससे सभी नागरिकों को लाप मिलेगा इस संबन्द में गुरःपुर नियोस से बात करते हुए S.P.C.T. कृष्ण कुमार विष्णुई ने कहा अठी सभी स्भी ने को हानल है अरे बाई शर का वेल होगे हामारे शाध्र म्रुण सेών के लोगे Indad खत्रमकーテपा दूए व्रुर्रम्वद्वा सेवा कूष्ड इतिरे रंगे शुखों स्चतर हम्षणयव कॉम्षणो ब्रिonstव मिले भाल्रु कर दो, झाल, प्रहा रा झाल, शाताओ, राप तो, अरत बसै Beanान कर दो सबमारोreibt प्रहा रया ओार्ड में कर लोक बानी लोक gy अधंगा जे के खो जा थो जान एंग रा wrapped जा जा हम एफ खो जान ऑ dental फीजा कम आ इलां पितो आज जनपत गोरकपुर में SSP श्री विपिन टाडा साथ द्वारा बेनी गंच चोकी का जिर्णोदार कर वापस गटन किया गया इस चोकी की बहुत ही माली हालत थी सर द्वारा एक महीने पहले इंस्पेक्शन किया गया इंस्पेक्शन के दोरान काफी कमिया पाई गई उन्हीं कमियों को दूर करते वे आज गोरकपूर न्यूज में आज के लिए बुस इतना ही कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशाद ने कहा कि राजिस्थान की घटना मानवता को है शर्मसार करनी वाली सरकार जल्द से जल्द जाच करवा कर करवाए अपराधियों को फासी की सजा जिलाविदिक सिवा प्राधिकरन के तत्वाध हानवे जनपत नियाएधी स्टीज प्रताप तिवारी के धेक्स्ता में आर्बिट्रेशन के माध्यम से निश्पादन हो सकने वाले वादो के निस्तारन के लिए विशेस लोग अदालत का किया गया आयोजन विशेस लोग अदालत में आये कुल 574 वाद 138 वादों का किया गया निस्तारन दो स्टेसनों के बीच में ट्रेन होने से अब ट्रेने नहीं होगी लेट रेल की लाइनों पर रफ्तार के साथ ट्रेनों की भी बढ़ेगी च्छमता रेलवे बोड ने पूरुत्तर रेलवे में आटومेटिक ब्लॉक सिस्टम को लगाने की दी मंजूरी पहले च्रण में गुरिपूर से लखनाओ के बीच पूरुत्तर रेलवे भी कारे कराने के लिए कर रहा है एजन्सिय फिक्स पूरुततर रेल्वे किसी पे आरों ने दी जानकारी प्रधान मंत्री मट्स संपदा योजना मचवा मट्स पालको की प्रदेश सरकार के मट्स विवहा के कैबिनेट मंत्री डॉक्टर संजे कुमार निशात यतिकस्ता में विचार गोस्टी का किया गया आयोजन कहा मत्से संपदा योजिना से मच्वा समुदाय लोन लेकर मश्ली पालन कर बढ़ा सकता है अपनी आए SSP डॉक्टर विपिन ताड़ा का सहारनपूर SSP के पत पर हुआ तबादला जुनपत के पॉलिस कर्मियों वा सम्मानित नागिर को ने माले अरपड़ कर SSP को दी विदाई सिंगल यूज प्लास्टिक मुक्ति कैम्पेंड के अंतरगत कच्रा संगरहन करता स्वैम सेवी संस्थाओं ग्रीन हीरोज के सम्मान समारों का किया गया आयोजर अपर नगर आयुक्ति ने पच्चास कच्रा संगरहन करताओं को प्रसस्ति पत्र दे कर किया सम्मानित और स्सपी डॉक्टर विपिन ताड़ा ने बेनी गंज चौकी का जीरोद्वार कर फीता काट कर किया उद्गाटन कहा चौकी से आम जन्मानस के समस्याओं को समाधान करने में होगी आसानी अब मुझे दे इजाज़त नमस्कार अब मुझे अब मुझे अब मुझे आसानी